किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आज current affairs को इग्नोर करके नहीं जाया जा सकता, क्योंकि आप भलीभांति जानते हैं कि current affairs का आज बहुत बड़ा एक रोल होता है हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को क्रैक कराने में, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे jssc की, bssc, groupd या फिर bpsc की। तो हम यहाँ पर topic wise current affairs को कवर कर रहे हैं। last 12 months के अपडेटेड current affairs हैं। आज हम देखेंगे awards एंड ऑनर्स का डे 1। स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Pariksha Halt 247 में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में Pariksha Halt 247 को शेयर कीजिएगा। तो चलिए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको इसके पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आपको Pariksha Halt 24/7 के टेलीग्राम चैनल से जुड़ना होगा, वहां से आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा। हम यहां पर क-, जो current affairs कर रहे हैं वो अगस्त 2021 से जुलाई 2022 तक पूरी तरह से अपडेटेड है। हमने इन सारे current affairs को, खेल current affairs, जो स्पोर्ट्स current affairs है, एक साल के पूरे current affairs को देख लिया है। ठीक है, आप पीछे अगर नहीं देखें तो जाकर के देखिएगा, क्लास में ही आपको याद कर लेना है, अलग से आपको टाइम नहीं देना, बल्कि आपको केवल एक बार रिवाइज कर लेना है, पीडीएफ को देख करके आपका काम हो जाएगा। यहां पर हम देखेंगे आज awards एंड ऑनर्स। ठीक है, चलिए प्रमुख पुरस्कार और सम्मान की बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसके बारे में, पद्म पुरस्कार के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? पद्म पुरस्कार के बारे में। और यहां पर आप देख रहे हैं कि पद्म पुरस्कार जो होता है, तो देखिए पद्म पुरस्कार जो है यहां पर, अ, तीन तरह के पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं। एक पद्म भूषण है, एक पद्म विभूषण है और पद्मश्री है। तो इन तीनों पुरस्कार का जो, अ, अनाउंसमेंट किया जाता है वो कब किया जाता है और इस साल इन तीनों पुरस्कार को किन किन लोगों के बीच बांटा गया है, अब इससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए पद्म पुरस्कार की अगर बात करें तो सबसे पहली बार 1954 में पद्म पुरस्कार प्रदान किया गया था। पहली बार 1954, 1954 में पद्म पुरस्कार प्रदान किया गया था। अच्छा, 2022 में टोटल 128 पद्म पुरस्कार की घोषणा गणतंत्र दिवस पर करी गई। देखिए पद्म पुरस्कारों की घोषणा गणतंत्र दिवस पर कर दी जाती है कि इस साल गण-, जो पद्म पुरस्कार है किन किन लोगों को दिया जाएगा, किन किन क्षेत्र में दिया जाएगा, पद्म भूषण किसे दिया जाएगा, पद्म विभूषण किसे दिया जाएगा और पद्मश्री किसे दिया जाएगा। तो इस बार यानी कि 2022 के गणतंत्र दिवस रिपब्लिक डे पर यह घोषणा किया गया राष्ट्रपति के द्वारा कि 128 लोगों को पद्म पुरस्कार दिया जाएगा, जिसमें से कि पद्म विभूषण 4 लोगों को दिया गया, पद्म भूषण 17 लोगों को और पद्मश्री 107 लोगों को दिया गया। याद रखिएगा पद्म विभूषण 4 लोगों को, पद्म भूषण। अच्छा, इसमें जो 128 लोगों में अगर पूछा जाए कि 2022 में जो 128 लोगों को पद्म पुरस्कार दिया गया उसमें महिलाएं कितनी हैं, तो याद रखिएगा 34 महिलाएं हैं। कितने? 34 महिलाएं हैं। 10 एनआरआई या फिर फॉरेनर, अ, फॉरेनर लोगों को दिया गया है, तो 10 फॉरेनर या फिर एनआरआई को, 13 लोगों को, ऐसे लोगों को दिया गया है मरणोपरांत, यानी कि उनके मृत्यु के बाद ये पुरस्कार 13 ऐसे लोगों को दिया गया है जिनके मृत्यु के बाद इन्हें पद्म पुरस्कार से नवाजा गया है, और 2 जोड़ी को भी दिया गया है, ठीक है। तो ये पद्म अवार्ड याद रखिएगा 128 लोगों को दिया गया, जिसमें से कि पद्म विभूषण 4 लोगों को, पद्म भूषण 17 लोगों को और पद्मश्री 107 लोगों को। अब यहां पर आपको जो पद्म विभूषण है यानी कि 4 लोगों को, उसके नाम तो आपको याद होने ही चाहिए। उसके बाद पद्म भूषण 17 लोगों को दिया गया है, उसके नाम केवल आप एक बार सुन लीजिए, आपके दिमाग में रह जाएगा, एग्जाम में आप देखेंगे आपको आप टिक कर लेंगे। यहां पर जो पद्मश्री है 107 लोगों को दिया गया है, तो पूरे के पूरे 107 लोगों को याद हमें नहीं रखना है, हमें कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी को याद रखना है कि अगर एग्जाम में पूछा जाए तो हम उसे टिक कर पाए। यह जो पुरस्कार है पद्म पुरस्कार हर साल गणतंत्र दिवस यानी कि रिपब्लिक डे के अवसर पर घोषित किया जाता और किसी भी साल में, मतलब अवार्ड समारोह साल में कभी भी किया जाता है और समारोह आयोजित करके राष्ट्रपति भवन में ये पुरस्कार राष्ट्रपति ही देते हैं। चलिए पद्म विभूषण अगर 2022 की बात करें तो 4 लोगों को दिया गया, 4 लोगों को सबसे पहले प्रभा अत्रे को दिया गया। पद्म विभूषण 4 लोगों को दिया गया, याद रखिएगा। सबसे पहले प्रभा अत्रे, राधेश्याम खेमका, जनरल बिपिन रावत और कल्याण सिंह। देखिए पद्म विभूषण जो 4 लोगों को दिया गया उनमें से 3 लोगों को पद्म विभूषण मरणोपरांत दिया गया, यानी कि आफ्टर डेथ, आफ्टर डेथ इन लोगों को पद्म विभूषण दिया गया। 4 लोगों में से 3 लोगों को मरणोपरांत पद्म विभूषण दिया गया, एक प्रभा अत्रे जी हैं, इन्हें मिला। तो याद रख लीजिएगा पद्म विभूषण प्रभा अत्रे, राधेश्याम खेमका, जनरल बिपिन रावत और कल्याण सिंह। देखिए प्रभा अत्रे जो हैं इन्हें आर्ट के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में पद्म विभूषण मिला। राधेश्याम खेमका को साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में, आर्ट एंड कल्चर के क्षेत्र में। वहीं पर अगर बात करें जनरल बिपिन रावत तो आपको, आपको तो पता ही होगा इनके बारे में, ठीक है, सिविल सर्विसेज के क्षेत्र में। और कल्याण सिंह जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं, ठीक है, तो उन्हें पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में ये मरणोपरांत पद्म विभूषण दिया गया। अगला देखिए पद्म भूषण 17 लोगों को दिया गया, तो ये याद रख लीजिएगा, केवल नाम मायने रखता है, ठीक है, केवल नाम मायने रखता है, आप केवल नाम याद रख लीजिएगा तो काम हो जाएगा, ठीक है, नाम याद रख लीजिएगा काम हो जाएगा। तो देखिए यहां पर जो 17 लोगों को दिया गया, सबसे पहला हम एक एक करके आप केवल नाम सुन लीजिएगा, ठीक है, एक एक करके आप केवल नाम सुन लीजिएगा। देखिए गुलाम नबी आजाद, ठीक है, गुलाम नबी आजाद को पद्म भूषण दिया गया। पद्म विभूषण 4 लोगों को दिया गया, नाम आपको याद होगा, राधेश्याम खेमका, जनरल बिपिन रावत, कल्याण सिंह और प्रभा अत्रे। अब पद्म भूषण की बात कर लेते हैं 2022 का।
तो सबसे पहले हमने क्या बोला, गुलाम नबी आजाद। अब गुलाम नबी आजाद के बारे में तो आपने सुन ही लिया है। अब ये पब्लिक, ये इनको किन किस क्षेत्र में दिया गया, तो इसके बारे में तो जानते ही है, ये नेता नेतागिरी से क्षेत्र से रिलेटेड है, पब्लिक अफेयर से दिया गया, ठीक है। अच्छा, अगला है विक्टर बनर्जी। विक्टर बनर्जी आर्ट के क्षेत्र में दिया गया। विक्टर बनर्जी पद्म विभूषण में सबसे पहले गुलाम नबी आजाद, दूसरा विक्टर बनर्जी। अगला गुरमीत बावा। गुरमीत बावा इन्हें मरणोपरांत दिया गया है, पोस्ट फेमस दिया गया है, ठीक है। देखिए मरणोपरांत दिया गया है, समझ गए, गुरमीत बावा को यह आर्ट के क्षेत्र में दिया गया है। अगला है बुद्धदेव भट्टाचार्य। बुद्धदेव भट्टाचार्य इन्हें, जो कि आप इन्हें जानते होंगे, बुद्धदेव भट्टाचार्य पब्लिक अफेयर्स के क्षेत्र में। अच्छा, नटराजन चंद्रशेखरन, नटराजन चंद्रशेखरन इन्हें भी दिया गया ट्रेड एंड इंडस्ट्री के क्षेत्र में। अच्छा, श्री कृष्णा, श्री कृष्णा एल्ला और सुचित्रा एल्ला डुओ है, यानी कि मैंने बताया था दो जोड़ी को भी दिया गया है। तो देखिए श्री कृष्णा एल्ला और सुचित्रा एल्ला को इन्हें भी दिया गया है ट्रेड और इंडस्ट्री के क्षेत्र में, श्री कृष्णा एल्ला और श्रीमती सुचित्रा एल्ला। मधुर मधुर जाफरी, मधुर जाफरी, देवेंद्र झझारिया, देवेंद्र झझारिया आप इनके बारे में जानते होंगे, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, ठीक है। देवेंद्र झझारिया पैरालंपिक गेम में, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। राशिद खान आर्ट के क्षेत्र में दिया गया। राजीव महर्षि सिविल सर्विसेज के क्षेत्र में। सत्यनारायण नडेला, सत्यनारायण नडेला जो हैं इन्हें दिया गया किस क्षेत्र में, तो सत्या नडेला बोल सकते हैं, सत्या नडेला, तो ये ट्रेड और इंडस्ट्री के क्षेत्र में। सुंदर राजन पिचई, मतलब जो पिचई आप जानते हैं, सुंदर पिचई, तो trade industry. Cyrus Poonawalla trade and industry. देखिए संजय राजाराम मरणोपरांत मिला इन्हें, संजय राजाराम साइंस और इंजीनियरिंग में। प्रतिभा रे लिटरेचर एंड एजुकेशन में, स्वामी सच्चिदानंद लिटरेचर एजुकेशन में और श्री वशिष्ठ त्रिपाठी लिटरेचर और एजुकेशन के क्षेत्र में। तो क्या कितने लोगों को, सत्रह लोगों को दिया गया। ये सुनिएगा ध्यान से, गुलाम नबी आजाद, विक्टर बनर्जी, गुरमीत बावा, बुद्धदेव भट्टाचार्य, नटराजन चंद्रशेखरन, श्री कृष्णा एल्ला और सुमित्रा सुचित्रा एल्ला, मधुर जाफरी, देवेंद्र झझारिया, राशिद खान, राजीव महर्षि, सत्य नडेला, सुंदर पिचई, साइरस पूनावाला, संजय राजाराम, प्रतिभा रे, सच्चिदानंद, स्वामी सच्चिदानंद और वशिष्ठ त्रिपाठी। दो लोगों को पद्म विभूषण मिला मरणोपरांत, एक गुरमीत बाबा को और एक संजय राजाराम को। और ऊपर में तीन लोगों को मिला था, किन्हें किन्हें, राधेश्याम खेमका, जनरल बिपिन रावत और कल्याण सिंह। तो ये पद्म भूषण की बात हो गई और पद्म विभूषण की बात हो गई। अब देखते हैं पद्मश्री। तो देखिए 2022 में पद्मश्री कुल 107 लोगों को दिया गया। कितने लोगों को दिया गया भाई? तो 107 लोगों को पद्मश्री दिया गया। अब 107 लोगों को दिया गया तो इनमें से कुछ प्रमुख पद्मश्री जो मिला है उन्हें ही हमें याद रख। अब देखिए पद्मश्री किन्हें किन्हें मिला है, तो ओलंपिक में गोल्ड जीतने वाले नीरज चोपड़ा को मिला, ठीक है, जो कि भाला फेंकने, भाला फेंक में इन्होंने गोल्ड जीता था ओलंपिक में, ठीक है। अगला देखिए सुमित अंतिल, सुमित अंतिल, इन्होंने भी भाला फेंक में पैरा ओलंपिक में, पैरालंपिक में भाला फेंक में गोल्ड लिया था, ठीक है। बैडमिंटन के पैरा खिलाड़ी पद्म प्रमोद भगत, वंदना कटारिया, ठीक है, अवनी लेखारा, इन सबको पद्मश्री मिला। नीरज चोपड़ा याद रखिएगा, नीरज चोपड़ा, सुमित अंतिल, प्रमोद भगत, ठीक है, बैडमिंटन के पैरा खिलाड़ी हैं। वंदना कटारिया ये भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं। अवनी लेखरा पद्मश्री को ऐलान हुआ। वहीं पर देखिए लेखिका और जामिया की पहली महिला वीसी यानी कि वाइस चांसलर नजमा अख्तर को, अभिनेता और निर्देशक यानी कि actor and director Chandra Prakash Dwivedi को, समाज शास्त्री शैवाल गुप्ता को, लद्दाख के सांसद सेरिंग नामग्याल को, गायक सोनू निगम, इन सब लोगों को भी मिला है। आगे देख लीजिए, सोनू निगम को तो मिला ही, साहूकार जानकी, साहूकार जानकी जो कि एक अनुभवी एक्टर हैं, ठीक है, तो इन सबको पद्मश्री पुरस्कार मिला है। देश का सबसे पहला पुरस्कार भारत रत्न, दूसरा टॉप टॉप सेकेंड पुरस्कार पद्म विभूषण, तीसरा पद्म भूषण और चौथा आता है आपका पद्मश्री पुरस्कार। तो देश के चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित इन लोगों के नाम आपको याद रखने हैं। वैसे 107 लोगों को दिया गया पद्मश्री, 117 लोगों को दिया गया पद्म भूषण और चार लोगों को दिया गया पद्म विभूषण, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। इस बार नोबेल प्राइज के बारे में जरूर पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन याद रखिए, हर एक एग्जाम में पूछा जाएगा नोबेल प्राइज से, नोबेल पुरस्कार से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपका पूछा ही जाएगा। 2021 वाला आपको कैसे याद रखना है, थोड़ा सा केवल आपको ना नाम का एक निमोनिक पकड़ना है, ठीक है, उससे आप याद रख सकते हैं। देखिए जो नोबेल प्राइज दिया जाता है किस किस क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में, ठीक है, जो कि चिकित्सा होता है, चिकित्सा के क्षेत्र में, फिजिक्स के यानी कि भौतिकी भौतिकी के क्षेत्र में, आपका केमिस्ट्री के क्षेत्र में, लिटरेचर यानी कि साहित्य के क्षेत्र में, और पीस यानी कि शांति के क्षेत्र में, और उसके बाद आपका ये है इकोनॉमिक साइंस यानी कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। ये छह क्षेत्रों में नोबेल प्राइज दिया जाता है, छह क्षेत्रों में नोबेल प्राइज दिया जाता है। तो याद रखिएगा, देखिए चिकित्सा में किसे दिया गया, तो ये नाम जैसे जैसे हम आपको बोल रहे हैं वैसे वैसे याद रखना है। चिकित्सा, चिकित्सा क्या है भाई, मेडिसिन, मेडिसिन के क्षेत्र में किसे दिया गया, तो ये याद रख लीजिएगा। आप अपने बच्चे से पूछते हैं क्या तुमने मेडिसिन खाया, तो उसने कहा यस, पटपट खा लिया। देखिए पटपट हम लोग अपने देसी भाषा में बोलते हैं हाँ जल्दी जल्दी पटापट खा लिया, ठीक है, तो यस पटापट खा लिया। तो देखिए यहां पर क्या है, जूलियस, क्या है, जूलियस, याद रखिएगा, याद रखिएगा इस तरह से, ठीक है, नहीं तो अचानक से क्या होता है कि आप सोचने में टाइम चला जाता है। चिकित्सा मेडिसिन के क्षेत्र में किन्हें नोबेल प्राइज दिया गया, तो मेडिसिन, क्या तुमने मेडिसिन खाया, यस खाया। क्या तुमने मेडिसिन खाया, यस खाया, पटपट खाया। क्या खाया, पटपट खाया, तो पटापोटियन, याद रखिएगा इसी तरह से नाम है पटा पाउटियन, पटा पाउटियन, तो पटापट खाया, ठीक है, याद रहेगा। देखिए चिकित्सा के क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में किसे मिला, मेडिसिन खाया, यस खाया, पटापट खाया, ठीक है, जल्दी जल्दी खाया। फिजिक्स के क्षेत्र में, फिजिक्स यानी कि भौतिकी के क्षेत्र में, और भौतिकी के क्षेत्र में आप जिएंगे अगर फिजिक्स से रिलेट करके अपने लाइफ को देखेंगे, अगर साइंस के क्षेत्र में जिएंगे, अगर फिजिक्स के आप बेताज बादशाह हैं तो आप ये मान लीजिए, ठीक है, क्या आप मान लीजिए अगर भौतिकी के क्षेत्र में आप बादशाह हैं, भौतिकी यानी कि साइंस के क्षेत्र में आप जीते हैं, फिजिक्स याद रखिएगा, फिजिक्स अगर अच्छा है तो आप ये बात मान लीजिए कि आपका जिंदगी हंसी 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 जियोगे, आप जिंदगी हंसी हंसी जियोगे, याद रखिएगा। कैसे? तो फिजिक्स, फिजिक्स के क्षेत्र में किसे मिला नोबेल प्राइज? तो देखिए यहां से ऐसे आप नेमोनिक बनाकर अपने से भी याद रख सकते हैं, तो इस तरह से कुछ आप नेमोनिक लगा सकते हैं, नहीं तो अचानक से क्या होगा, आपको दिक्कत हो सकता है। तो देखिए क्या नेमोनिक हो सकता है यहां पर, तो देखिए फिजिक्स के क्षेत्र में, फिजिक्स यानी कि भौतिकी अगर अच्छा है आपका या फिजिक्स से आप रिलेट करके लाइफ को देखते हैं तो ये बात मान लीजिए, ये बात मान लीजिए कि आपकी जिंदगी आप हंसी खुशी जियोगे, आप हंसी खुशी जियोगे, ठीक है, हंसी खुशी जियोगे। अब देखो क्या है, फिजिक्स में किसे मिला? मानाबे को मिला। किसे मिला? मानाबे को मिला। हैसलमैन, मान लो कि आप हंसी हंसी यानी कि हैसलमैन और जियोगे तो जियो और जियो, ठीक है, क्या है? जियो और जियो। तो ये याद रख लीजिएगा थोड़ा सा कि फिजिक्स में कौन, आप ये बात मान लीजिए मानाबे कि हंसी हंसी जियोगे, हसलमैन हसलमैन हंस रहा है, हंसी हंसी जियोगे, तो तीन लोगों को मिला है, ठीक है, मानाबे, हसलमैन और जियो और जियो, ठीक है। देखिए केमिस्ट्री के क्षेत्र में, केमिस्ट्री जब आप पढ़ने जाते हैं तो आपको एक लंबा चौड़ा केमिकल्स का लिस्ट पकड़ा दिया जाता है। क्या? जब आप केमिस्ट्री के लैब में पहुंचते हो तो आपको एक लंबा चौड़ा लिस्ट पकड़ा दिया जाता है। क्या पकड़ा दिया जाता है? एक लिस्ट पकड़ा दिया जाता है। तो ये बात याद रखिएगा कि केमिस्ट्री के लैब में जैसे ही आप पहुंचिएगा, केमिस्ट्री के लैब में जैसे ही आप पहुंचिएगा आपको एक लंबा चौड़ा लिस्ट मिल जाएगा। किसका? केमिकल्स का। तो ये याद रखिएगा, केमिस्ट्री के क्षेत्र में जैसे ही, केमिस्ट्री के लैब में जैसे ही हम पहुंचेंगे हमें एक लंबा चौड़ा लिस्ट मिल जाएगा, लिस्ट मिल जाएगा। तो क्या है केमिस्ट्री का नोबेल किसे मिला है? बेंजामिन लिस्ट और डब्ल्यू सी मैकमिलन को। तो ये याद रख लीजिएगा, इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि केमिस्ट्री लैब में जैसे ही हम गए हमको एक लंबा चौड़ा लिस्ट मिल गया, लिस्ट मिल गया। तो देखिए चिकित्सा के क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में हमने क्या बताया? यस पटापट, यस पटापट। फिजिक्स के क्षेत्र में यह बात मान लो, अगर आपका फिजिक्स अच्छा है तो हंसी खुशी जियोगे, हंसी हंसी जियोगे, हसलमैन और जियो। केमिस्ट्री, केमिस्ट्री के लैब में जाइएगा आपको एक लिस्ट मिल जाएगा, लंबा चौड़ा लिस्ट मिल जाएगा, ठीक है। साहित्य के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में एक ही आदमी है, ठीक है, ये याद रह जाएगा आपको, अब्दुल रज्जाक गुरनाह, ठीक है। साहित्य के क्षेत्र में एक ही व्यक्ति है, अब्दुल रज्जाक गुरनाह है, ठीक है। साहित्य के क्षेत्र में एक ही व्यक्ति अब्दुल रज्जाक गुरनाह को, ये देखिए तंजानिया से रिलेटेड है, तंजानिया के ये उपन्यासकार हैं, तंजानिया के ये उपन्यासकार हैं और इनका उपन्यास पैराडाइज, याद रखिएगा पैराडाइज के कारण इन्हें क्या मिला, इनके उपन्यास पैराडाइज के कारण इन्हें मिला है लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार। अच्छा, शांति का पुरस्कार किसे किसे मिला है? शांति, देखिए आज पूरा वर्ल्ड, पूरा वर्ल्ड शांति की रेस में, शांति और मित्रता की रेस में है। आज पूरा वर्ल्ड शांति और मित्रता की रेस में लगा हुआ है, याद रहेगा। देखिए चिकित्सा, मेडिसिन के क्षेत्र में आप बोलिए यस, पटापट खा लिया मेडिसिन या ठीक है, तो जूलियस और पटापटियन, ठीक। फिजिक्स अगर आपका अच्छा है तो ये बात मान लीजिए कि आपकी जिंदगी हंसी खुशी आप जियोगे, ठीक है। केमिस्ट्री के लैब में जाइएगा, आपको एक लंबा चौड़ा लिस्ट मिल जाएगा, ठीक है। शांति के साहित्य के क्षेत्र में तो अब्दुल रज्जाक गुरनाह को मिला है, किस नोबेल, किस नोबेल के लिए, किस उपन्यास के लिए, तो ये मिला है उनके पैराडाइज उपन्यास के लिए। किसके लिए? पैराडाइज उपन्यास के लिए। अच्छा, उसके बाद देखिए साहित्य शांति में तो आज पूरा दुनिया, आज पूरा दुनिया शांति, आज पूरा दुनिया शांति और मित्रता, शांति और मित्रता के रेस में लगा हुआ है। आज पूरी दुनिया शांति और मित्रता के रेस में लगा हुआ है, ठीक है। तो पीस का नोबेल किसे मिला है? तो ये मिला है दमित्री को, यानी कि मित्र, मित्रता, इस तरह याद रख लीजिएगा, और रेसा को, मारिया रेसा को। किसे? तो आज पूरा दुनिया, पूरा वर्ल्ड शांति की, शांति और मित्रता की, आज पूरा वर्ल्ड शांति और मित्रता की, शांति और मित्रता के रेस में लगा हुआ है। तो मित्री, दमित्री और रेसा को मिला है। अच्छा, अर्थशास्त्र का नोबेल किसे मिला है? अर्थशास्त्र का नोबेल किसे मिला है? तो ये मिला है भाई, एक मिनट चलिए, तो इस तरह से अगर आप निमोनिक लगा करके याद रखिएगा ना तो आपको सब कुछ याद रहेगा। अच्छा, अर्थशास्त्र का नोबेल मिला है भाई, अर्थशास्त्र यानी कि पैसा, नो इकोनॉमिक यानी कि पैसा। देखिए अगर आपके पास पैसा है तो आपके पास क्या होगा? डेबिट कार्ड होगा, जरूर होगा, ठीक है। अगर आपके पास पैसा है तो आपके पास डेबिट कार्ड रहेगा और डेबिट कार्ड में पैसा खचाखच भरा रहेगा तो आपका जोश क्या रहेगा? आपका जोश हाई रहेगा, आपका जोश गुड रहेगा। क्या गुड रहेगा? आपका जोश गुड रहेगा। अगर आपके पास पैसा है, पैसा है अगर आपके पास, तो आपके पास अगर पैसा है तो आपके पास डेबिट कार्ड रहेगा ही रहेगा। डेबिट कार्ड में पैसा खचाखच रहेगा तो आपका जोश गुड गुड रहेगा। कैसा? जोश गुड गुड रहेगा। तो देख लीजिए क्या इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र में किसे किसे मिला है नोबेल पुरस्कार, तो डेविड कार्ड को मिला है, जोसुआ, जोसुआ जोश रहेगा, जोसुआ डी एंग्रिस्ट को मिला है और गुडो डब्ल्यू इम्बेंस को मिला है। तो याद रहेगा। देखिए किसे, तो ये केवल पीछे वाला नाम आपको पकड़ लेना है, ठीक है, क्योंकि डेविड, देखिए डेविड जूलियस ऊपर भी मिला है, डेविड आपका आ, क्या बोला मैंने, एक मिनट, एक मिनट, कहाँ गया, कहाँ गया भाई डेविड, चलो एक और डेविड, हाँ डेविड डब्ल्यू सी मैकमिलन, तो ये नहीं याद रखना, ठीक है, बस आपको पीछे वाला याद रखना, ठीक है। देखिए तो इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र में किसे मिला, डेविड कार्ड को मिला। जोशुआ यानी कि जोश हाई रहेगा, यानी कि वो जोश गुड रहेगा, जोश गुड रहेगा। तो ये हो गया आपका नोबेल पुरस्कार। अगर आप अच्छे से इसे ध्यान में रखेंगे तो याद रहेगा। देखिए साहित्य और लिटरेचर संबंधित कुछ पुरस्कार हैं। देखिए अगर पुरस्कार के भी आपको नाम याद रखने पूछा जाएगा कि बताइए ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, याद रहेगा, साहित्य के क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। और 2021 के लिए जो ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया, किसे दिया गया, 2021 वाला ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया कोंकणी उपन्यासकार दामोदर मौजो को। बस यही आपसे पूछा जाएगा कि बताइए 2021 वाला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया, तो कोंकणी उपन्यासकार दामोदर मौजो को, जो कि ये इसका फिफ्टी सेवेंथ एडिशन है। अच्छा, वर्ष 2020 का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार था वो किसे दिया गया था, तो असमिया कवि नीलमणि फुकन जूनियर को, नीलमणि फुकन जूनियर को। देखिए बुकर प्राइज, बुकर प्राइज के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे, बहुत प्रतिष्ठित पुरस्कार है, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, नोबेल वगैरह बना जो लिखता है उसके क्षेत्र में दिया जाता है। तो बुकर पुरस्कार, बुकर प्राइज 2021 वाला किसे दिया गया था, डेमन गलगुट को। बुकर प्राइज दिया गया था डेमन गलगुट को। किसे, डेमन गलगुट को, जो कि दक्षिण अफ्रीका से आते हैं और इनके उपन्यास जो इनका नोबल था वो था द प्रॉमिस. क्या था, द प्रॉमिस, ठीक है, ये याद रहना चाहिए आपको कि जो बुकर पुरस्कार, बुकर प्राइज 2021 वाला, किसका, 2021 वाला डेमन गलगुट को दिया गया, साउथ अफ्रीका से रिलेटेड है द प्रॉमिस के लिए। किसके लिए, द प्रॉमिस के लिए। अगला देखिए जेसीबी साहित्य पुरस्कार, जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2021 वाला, तो यह भी पूछा जाएगा कि बताइए जेसीबी पुरस्कार किस क्षेत्र से रिलेटेड है, जेसीबी की खुदाई नहीं, जेसीबी पुरस्कार किस क्षेत्र से रिलेटेड है, जेसीबी साहित्य से रिलेटेड है। किसे दिया गया, तो यह दिया गया आपके एम मुकुंद, एम मुकुंदन, याद रहेगा एम मुकुंदन, जो कि एक मलयालम लेखक हैं। किसे दिया गया, एम मुकुंदन, जो कि एक मलयालम लेखक हैं। अच्छा, इनके कौन से बुक के बारे में, तो देखिए आ सोलू, आ सोली लोकिले ऐसा है करके है, देख लीजिए इसे, ठीक है, दिल्ली आ सोली, सोली लोकुले, ठीक है, इस तरह से है, सोली लोक्यो है, सोलू, सोली लोक्यो, सोली लोक्यो ऐसा करके है, तो एम दिल्ली इस, इसके कारण, ठीक है। अच्छा, इसका अंग्रेजी अनुवाद सेलुलोक्यू का अंग्रेजी अनुवाद फातिमा ई वी ने एवं नंद कुमार ने किया है, ठीक है, देख लीजिए। अच्छा, साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2020 वाला, साहित्य अकेडमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 वाला किसे किसे मिला है? हिंदी भाषा के लिए किसे दिया गया? हिंदी भाषा के लिए दिया गया अनामिका को, हिंदी भाषा के लिए दिया गया अनामिका को। इसकी कविता टोकरी में, टोकरी में दिगंत एक थेरी गाता है, इसके लिए अनामिका को हिंदी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 हिंदी भाषा के लिए अनामिका को दिया गया। किस इस कविता टोकरी में दिगंत थेरी गाथा के लिए। अंग्रेजी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार, अंग्रेजी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार अरुंधति सुब्रमण्यम को दिया गया। अरुंधति सुब्रमण्यम को दिया गया किस कविता के लिए? When God is a traveller, when God is a traveller Arundhati Subramaniam की कविता है और इसके लिए अंग्रेजी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार इन्हें दिया गया। मैथिली भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार कमलकांत झा को मिला। मैथिली भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार कमलकांत झा को मिला। उर्दू भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार हुसैन उल हक, हुसैन उल हक को दिया गया। उपन्यास किस, किस उपन्यास के लिए तो दिया गया, ये किस उपन्यास को साहित्य अकादमी? तो अमावस में ख्वाब, अमावस में ख्वाब। संस्कृत भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार महेश चंद्र शर्मा गौतम को दिया गया। संस्कृत भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार महेश चंद्र गौतम शर्मा को दिया गया वैशाली उपन्यास के लिए। यहां पर देखिए लिखा गया है अनामिका हिंदी कविता के लिए यह पुरस्कार पाने वाली देश की पहली महिला है अनामिका, और इसकी कविता का नाम टोकरी में दिगंत थेरी गाथा। कमलकांत झा और हुसैन उल हक का संबंध बिहार से है। अब देखिए लिखा गया है व्यास सम्मान 2021 वाला। व्यास सम्मान 2021 वाला ये इकतीसवां व्यास सम्मान है 2021 वाला। किसे दिया गया व्यास सम्मान 2021 वाला? किसे दिया गया? असगर वजाहत को, इसके पुस्तक महाबली के लिए असगर वजाहत को व्यास सम्मान 2021 से नवाजा गया। ये इकतीसवां पुरस्कार है व्यास सम्मान का पुस्तक महाबली के लिए। केरल सरकार के द्वारा प्रतिष्ठित एजुथाचन पुरस्कार 2021 प्रसिद्ध मलयालम उपन्यासकार और लघु कथाकार पी वलसाला को मलयालम भाषा और साहित्य में उनके बहुमूल्य योगदान के लिए दिया गया। केरल सरकार के द्वारा एक प्रतिष्ठित एजुथाचन पुरस्कार दिया जाता है। एजुथाचन पुरस्कार 2021 वाला किसे दिया गया? प्रसिद्ध मलयालम उपन्यासकार और लघु कथाकार पी वलसाला को। और मलयालम भाषा मतलब ये किसको दिया गया? देखिए केरल सरकार के द्वारा एक पुरस्कार दिया जाता है एजुथाचन पुरस्कार 2021 वाला किसे दिया गया? तो मलयालम भाषा का उपन्यासकार है लघु कथाकार पी वलसाला को। सरस्वती सम्मान 2020 वाला जो कि तीसवां पुरस्कार है, ठीक है, तीसवां एडिशन है सरस्वती सम्मान 2020 वाला, ये दिया गया शरण कुमार, शरण कुमार लिम्बाले को। शरण कुमार लिम्बाले को ये एक मराठी उपन्यासकार है। सरस्वती, सरस्वती सम्मान 2020 वाला किसे दिया गया है? शरण कुमार लिम्बाले को, जो कि एक मराठी उपन्यासकार हैं। इसके उपन्यास, इनके उपन्यास सनातन के लिए, ठीक है, इनके उपन्यास सनातन के लिए, और इस सनातन का हिंदी अनुवाद किया गया है पद्मजा, इसका पद्यजा घोरपड़े के द्वारा। इस उपन्यास का हिंदी अनुवाद किया गया है, सनातन उपन्यास का हिंदी अनुवाद किया गया है पद्मजा घोरपड़े के द्वारा, ठीक है, याद रहेगा। व्यास सम्मान असगर वजाहत को, एजुथाचन पुरस्कार वल पी वालसला को, सरस्वती सम्मान शरण कुमार लिम्बाले को उनके मराठी उपन्यास सनातन के लिए, और सनातन का हिंदी अनुवाद पद्मजा घोरपड़े ने किया।
अगला देखिए बिहारी पुरस्कार। बिहारी पुरस्कार साहित्य अकादमी पुरस्कार, बिहारी पुरस्कार जो है 2020 वाला, बिहारी पुरस्कार 2020 वाला जो दिया गया किसके, तीसवां पुरस्कार है और इसे ये किसे दिया गया? मोहन कृष्ण बोहरा को। किसे दिया गया? मोहन कृष्ण बोहरा। किसे? तो इस तरह से भी याद रख सकते हैं कि बिहारी पुरस्कार जो लेटेस्ट है 2020 वाला वो तीसवां पुरस्कार है और किसे दिया गया? तो बिहारी पुरस्कार बोहरा को दिया गया। इस तरह से याद रख सकते हैं, बिहारी बोहरा इसको दिया गया। इसके पुस्तक तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए, मोहन कृष्ण बोहरा का पुस्तक है तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए बिहारी पुरस्कार दिया जाता है, सॉरी दिया गया। के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा यह पुरस्कार राजस्थानी लेखक को उनके साहित्य में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। ठीक है, देखिए जो बिहारी पुरस्कार है ये ये बिहार का पुरस्कार नहीं है, ये बिहार का पुरस्कार नहीं है, बल्कि ये एक राजस्थानी लेखक को दिया जाने वाला के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाने वाला पुरस्कार। अब देखिए मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय प्राइज 2022 वाला, मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय प्राइज 2022 वाला किसे दिया गया? गीतांजलि श्री को, जो कि भारत से हैं। मैन बुकर पुरस्कार अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है, मैन बुकर पुरस्कार, मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 वाला गीतांजलि श्री को दिया गया, किससे? जो कि भारत से हैं। इनकी पुस्तक रेत की समाधि के लिए, इनकी पुस्तक रेत की समाधि के लिए। और ये याद रखिएगा कि जो मैन बुकर पुरस्कार है हिंदी पुस्तक को नहीं दिया जाता, बल्कि हिंदी में अगर हिंदी की पुस्तक है उसको ट्रांसलेट अगर अंग्रेजी में कर दिया गया है या फिर इसका एडिशन जो है या फिर इसका प्रकाशन ब्रिटेन अथवा या आयरलैंड में हुआ है तो उन पुस्तकों को, उन बुक्स को मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल प्राइज दिया जाता है। और 2022 वाला दिया गया गीतांजलि श्री भारत को, किसके? इनके ऊपर, इनके पुस्तक रेत की समाधि, जिसका हिंदी इंग्लिश अनुवाद है tomb of sand, tomb of sand. ठीक है, अब देखिए Dublin literary award 2021, Dublin literary award 2021 वाला किसे दिया गया? डबलिन लिटरेरी अवार्ड 2021 वाला दिया गया वालेरिया लुइसेली को। डबलिन लिटरेरी अवार्ड किसे दिया गया 2021 वाला? तो दिया गया वालेरिया लुइसेली को, मैक्सिको से आती हैं, मैक्सिको से आती हैं और इनके पुस्तक का नाम है last children archive, last children archive इनके पुस्तक का नाम है। अच्छा, डबलिन साहित्य पुरस्कार हर एक साल अंग्रेजी में लिखे या फिर आ, किसी अन्य भाषा से अंग्रेजी में अनुवाद किया हुआ, ट्रांसलेट किया हुआ अनुवाद उपन्यास को दिया जाता है। तो इस बार डबलिन लिटरेरी अवार्ड 2021 जो दिया गया वो किसे दिया गया? तो दिया गया है वालेरिया लुइसेली को, मैक्सिको से आती हैं। International business book of the year award, international business book of the year award 2021 वाला किसे दिया गया? नितिन राकेश तथा जेरी विंड को। नितिन राकेश तथा जेरी विंड को international business book of the year award दिया गया, नितिन राकेश तथा जेरी विंड को। इनके उपन्यास किसके लिए या पुस्तक के लिए? Transformation in times of crisis, transformation in times of crisis, तो कोविड के टाइम का ये लिखा गया पुस्तक है। ठीक है, transformation in times of crisis Nitin Rakesh और जेरी विंड के द्वारा international business book of the year award 2021 इन्हें दिया गया।
पेन पिंटर पुरस्कार, पेन पिंटर पुरस्कार 2021 वाला किसे दिया गया? तो ये दिया गया सित्सी, सित्सी डांग रेमगा को, सित्सी डांग रेमगा को। तो ये इस केवल ये याद रख लीजिएगा सित्सी, ठीक है, सित्सी, सित्सी पेन पिंटर प्राइज 2021 वाला किसे दिया गया? सित्सी को दिया गया, जो कि जिम्बाब्वे से हैं और इनकी प्रसिद्ध पुरस्कार this mournable body, this mournable body के लिए इन्हें बुकर पुरस्कार, अच्छा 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 यहाँ देखिए पेन पिंटर प्राइज जो है ये सित्सी जो कि जिम्बाब्वे से इन्हें दिया गया और इनकी एक प्रसिद्ध किताब है दिस मॉर्नेबल बॉडी और के लिए इन्हें बुकर पुरस्कार के लिए भी नामित किया गया है। अच्छा, सित्सी डामरेगा एक बहुत बड़ी साहित्यकार हैं, इनके एक बुक है दिस मॉर्नेबल बॉडी और इनके लिए बुकर पुरस्कार के लिए भी इन्हें नामित किया गया है। अगला देखिए फिल्म से रिलेटेड कुछ पुरस्कार हैं, याद रखिएगा फिल्म से रिलेटेड पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार में आएगा Dada Saheb Phalke international film festival awards 2021 में, ठीक है, Dada Saheb Phalke international film festival, international film festival award 2021 वाला किसे किसे दिया गया? सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? ये दिया गया पैरासाइट को। सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म का अवार्ड दिया गया पैरासाइट को। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया तानाजी को, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो कि यहाँ बॉलीवुड का है या फिर हिंदी फिल्म है उसे तानाजी को दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय फिल्म में पैरासाइट को दिया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड अक्षय कुमार लक्ष्मी मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो खिताब है ये मिला दीपिका पादुकोण को छपाक मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड मिला अनुराग बसु के लूडो फिल्म के लिए, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ वेब सीरीज का अवार्ड मिला स्कैम उन्नीस सौ बिरानवे को। अच्छा, क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर का अवार्ड, क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला सुशांत सिंह राजपूत को दिल बेचारा के लिए। क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया सुशांत सिंह राजपूत को दिल बेचारा के लिए। इक्यावनवां दादा साहब फाल्के अवार्ड 2019 1 अप्रैल 2021 को जारी किया गया और इक्यानवां दादा साहब फाल्के अवार्ड 2019 वाला किन्हें दिया गया? रजनीकांत जी को दिया गया, ठीक है, रजनीकांत जी को। तो यहां से ये याद रखिएगा कि Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पैरासाइट को, सर्वश्रेष्ठ फिल्म तानाजी को, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अक्षय कुमार को, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री दीपिका पादुकोण को छपाक के लिए, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक अनुराग बसु को लूडो के लिए और सर्वश्रेष्ठ web series Scam 1992, critics best actor Sushant Singh Rajput Dil Bechara के लिए, इक्यावनवां दादा साहब फाल्के अवार्ड के 2019 वाला रजनीकांत को। अच्छा, दादा साहब फाल्के, दादा साहब फाल्के आइकन अवार्ड 2020 से किन्हें किन्हें सम्मानित किया गया है? तो देखिए अन, अनंगसा, अनंगसा विश्वास, अनंगसा विश्वास मिर्जापुर वेब सीरीज के लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया। अनंगसा विश्वास को मिर्जापुर वेब सीरीज के लिए इन्हें अवार्ड दिया गया। जेसी डेनियल पुरस्कार 2020 वाला, जेसी डेनियल पुरस्कार 2020 वाला जो कि केरल का सर्वोच्च सम्मान है, जेसी डेनियल पुरस्कार 2020 वाला जो कि केरल का एक सर्वोच्च सम्मान है, पी जयचंद्रन को दिया गया। सत्यजीत रे पुरस्कार किन्हें दिया गया? बेजवाड़ा गोपाल को, तेलुगु फिल्म निर्माता है ये बेजवाड़ा गोपाल। सत्यजीत रे पुरस्कार बेजवाड़ा गोपाल को दिया गया जो कि एक तेलुगु फिल्म निर्माता है। Satyajit Ray life time achievement award Martin Scorsese और स्तेवन सोजाबो को दिया गया। देखिए, अनसंगा विश्वास को मिर्जापुर वेब सीरीज के लिए दादा साहब फाल्के अवार्ड में से सम्मानित किया गया। जेसी डेलियन पुरस्कार 2020 वाला केरल का सर्वोच्च सम्मान पी जयचंद्रन को, सत्यजीत रे पुरस्कार बेजवाड़ा गोपाल को जो कि तेलुगु के फिल्म निर्माता हैं, Satyajit Ray life time achievement award Martin Scorsese और स्तेवन सजाबो को दिया गया। तो ये हमारा awards एंड ऑनर का पार्ट वन था। एक क्लास और आएगा जिसमें हम टोटल एक साल के जितने भी awards एंड ऑनर्स हैं उसे कवर कर लेंगे। फिर हम लोग ब्रांड एम्बेसडर, जो भी जो डेज और उसके थीम होते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे, ठीक है, राज्य के मुख्यमंत्री और राज्यपाल, तो हर एक चीज यहां पर topic wise करा दिया जाएगा। आप लोग केवल ध्यान से इसे देखते रहें, इसके पीडीएफ को डाउनलोड करके आप रिवाइज करते रहें और ज्यादा से ज्यादा Pariksha halt 247 को शेयर कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करके हमें मोटिवेट, हमें सपोर्ट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले।